नमस्कार दोस्तों, Janiye Kaise में आपका स्वागत है। हम रोज़ाना स्वास्थ्य संबंधित जानकारी लेकर आते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले।
मीट हर किसी के लिए अच्छा नहीं होता है, खास करके डायबिटीज़ के मरीज़, दिल के मरीज़, इनको मीट नहीं खाना चाहिए क्योंकि इसमें कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा पाया जाता है। लेकिन मीट उन लोगों को ज़रूर खाना चाहिए जिनका शारीरिक परिश्रम ज़्यादा होता है। बकरे की टांग खाने से हमारे शरीर की हड्डियां फौलादी जैसी मजबूत हो जाती हैं, क्योंकि बकरे की टांग में भारी मात्रा में कैल्शियम और प्रोटीन मौजूद होता है, जो हमारे शरीर और हमारी हड्डियों के लिए बेहद आवश्यक है। मटन में विटामिन-A होता है जो आंखों के लिए फ़ायदेमंद होता है, इसीलिए खाने में आंखों की रोशनी बढ़ती है। जो व्यक्ति शारीरिक दुर्बलता का शिकार है उन्हें सप्ताह में दो बार बकरे की टांग अवश्य खानी चाहिए, क्योंकि बकरे की टांग में मौजूद प्रोटीन आपके शरीर के विकास को दुगनी तेजी से प्रभावित करता है और आपका वजन कुछ ही सप्ताह में बढ़ने लगता है।